लड़की आपकी महबत में बेचैन हो जाएगी आपकी महबत में दिनरात तड़पेगी जी हाँ भक्तो यदि आप वसीकरण कर करके ठक चुके हैं और सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए बड़ा ही पाउरफुल और महा सक्तिसाली उपाए महा सक्तिसाली तोटका आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और अच्छे से कर लेते हैं तो पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को पती पतनी को गलफ्रेंड बोई फ्रेंड को अपनी महबत में बेचैन कर सकते हैं अपनी महबत में उसको तड़पा सकते हैं अपनी हर बात उस व्यक्ति से उस इन्सान से मनवा सकते हैं बक्तों, कोई भी इस्त्रेप्रूश किसी के लिए भी इस विदी को कर सकता है बहुत ही powerful और आजमाया हुआ उपाय है तब ही आज हम आपको बता रहे हैं इसके हमें अचूप परणाम देखने को मिले है जी हां भगतो हम जो भी उपाय आपको बताते हैं आप तक लेकर आते हैं हम पहले उसे खुद से practical करके देखते हैं तब ही हम आपको बताते हैं आज भी हम आपके लिए बड़ा ही powerful चपल तंत्र लेकर आए हैं जी हां चपल तंत्र आज हम आपको बताएंगे वैसे तो यह हैं बहुत परसी दुपाय है लेकिन बहुत कम लोग बहुत कम तंत्रिक लोग बहुत कम बाबा लोग इस विदी के बारे में जानते हैं इसमें आपको कैसे करना है किस परकार से करना है सारा कुछ आज हम आपको बताएगे मातर दो लहसुन की कली सिर्फ दो लहसुन की कली और चपल से आप किसी को भी अपने वसमे कर सकते हैं आपकी खुद की चपल से जी हाँ पुरानी चपल होगी उससे ही आप कर सकते हैं यह बहुत ही पावरफुल और आजमाया हुआ उपाय है तो इसको कैसे करना है? चलिए हम आपको बताते हैं. बक्तो इसके लिए आपको दो लहसुन लेने हैं ठीक है? और इसके उपर एक लहसुन के उपर ठीक है? एक लहसुन की कली पर सबसे पहले अपने प्यार का अपने जिसको भी अपने वस में करना चाहते हैं. उसका मन ही मन अ जहरा सा बसा लेना है, 26 उसकी बसा लेनी है, और लहसुन की कली पर उसका नाम लिखना है, जैसे कि माल लिया जाय उसका नाम सोनिया है, ठीक है, तो आपको इसके उपर उसका नाम लिखना है, नाम आप अपनी मात्र भासा में लिख सकते हैं, यह हमने अंग्रेजी में नाम ल लिख सकते हैं ठीक है और किसी भी दिन इस विदी को किया जा सकता है ठीक है तो कैसे करना है सारा कुछ हम आपको बताते हैं सबसे पहले आपको लहसुन की कली पर उसका नाम लिखना है ठीक है और साथ बार उसका नाम आपको बोलना है जैसे सोनिया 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 सोनिय, ऐसे साथ बार नाम बोलना है, और साथ बार इसके उपर फोग मार देनी है आपको इस परकार से अब जो है, दोनों लहसुन की कली आपको लेनी है और एक साथ इस परकार से रख लेनी है, ठीक है अब आपको क्या करना है चप्पल लेनी है चप्पल आपको इसमें अपनी पुरानी चप्पल भी इस्तमाल कर सकते हैं चप्पल आपको लेनी है और इसके उपर आपको रख देनी है लैसुन की कली के उपर रख देनी है यह विदी आपको एक चीज का विश्य जान देना है कि रात्री के ही समय करनी है जब भी आप सोने के लिए जाएं तभी इस विदी को आपको करना है ठीक है चपल को आपको रख देना है अपनी जगे पे से इसको हिलाना नहीं है रात भर इसको ऐसे ही रखे रहने देना है कम से कम 12 गंटे इसको ऐसे ही रखे रहने देना है ठीक है और एक मंत्र हम वो मंत्र आपको बोलना है सुबह में आपको उठना है ठीक है सुबह में आप उठेंगे तो इस मंत्र को आपको बोलना है ओम हरीम क्लीम या नसुहल अमुकम वस करी ठीक है ओम हरीम क्लीम या नसुहल अमुक वस करी ये मंत्र आपको बोलना है चप्पल को उठाना है ठीक है और इसके उपर पटकना है ठीक है मंत्र बोलना है जैसे ध्यान से देखे ओम रेम क्लीम या नसुहल अमुक वस करी और इसके उपर मार देना है फिर मंत्र बोलना है ओम रेम क्लीम या नसुहल अमुक वस करी फिर मारना है इसमे ऐसा आपको कम से कम साथ बार करना है या जादा से जादा 21 बार ठीक है उससे जादा नहीं करना है सिर्फ 21 बार और साथ बार करने से ही यह है अपना असर दिखाना शुरू कर देता है ठीक है अब लहसुन का क्या करना है वो अच्छे से समझ लीजिए आपको लहसुन को उठाना है और घर से ब अपने लगेगी, दिन रात आपी के बारे में सोचेगी, आपी के खयालों में हर समय खोई रहेगी, आप से संपर्ख बनाने की कोशिस करेगी, फिर चाहे भले ही आप से कितना भी दूर के उना रहती हो, तुरंट आपके पास चली आएगी.